नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से राय स्मार्ट के YouTube चैनल में। रात नौ बजे मैं हिमांशु यादव आप सबके समक्ष हाजिर लेकर संविधान का आर्टिकल नंबर 243 वी। जी हाँ, आज हम बात करेंगे कि अगर आप नगर पंचायत के सदस्य बनना चाहते हैं, नगर पंचायत में चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो आपके पास कुछ योग्यताएं होनी चाहिए कि आपकी उम्र भाई 30 साल, 35 साल, 40 साल कितनी होनी चाहिए। इस सब बारे में आज के इस सेशन में हम और आप डिस्कस करेंगे क्या होती है योग्यता। आर्टिकल है आपका 243, इंग्लिश में वी और हिंदी में इसको फा पढ़ेंगे, पा के बाद फा, फल वाला। सदस्यता के लिए निर्भरता कौन कौन सी होनी चाहिएगा, तो आइएगा इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। दरअसल कहा गया कि कोई भी व्यक्ति किसी नगर पालिका का सदस्य चुने जाने के लिए, अर्थात नगर पालिका में चुनाव के द्वारा ही सदस्य बन सकते हैं, और सदस्य होने के लिए निर्भरता उसके पास होगी, यानी कि अगर ऐसा नहीं है तो वह योग्य नहीं होगा, चुने जाने के योग्य नहीं होगा। कब? जब नंबर एक, यदि वह संबंधित राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन के प्रयोजन के लिए तत्समय प्रवृत्त किसी विधि द्वारा उसके अधीन इस प्रकार निर्धारित कर दिया जाता है। अगर कोई व्यक्ति जिस राज्य की नगर पंचायत का चुनाव, नगर पालिका का चुनाव लड़ना चाहता है और वहां के जो विधानसभा है उसके द्वारा बनाए गए किसी नियम के तहत वह निर्धारित घोषित कर दिया जाए, अयोग्य घोषित कर दिया जाए, तो वह कोई भी चुनाव नहीं लड़ सकता, तो नगर पंचायत का भी चुनाव नहीं लड़ सकता। लेकिन परंतु किंतु कोई व्यक्ति इस आधार पर निर्धारित नहीं होगा कि उसकी आयु 25 वर्ष से कम है, यदि उसने 21 वर्ष की आयु पूरी कर ली है। तो मिनिमम एज आपकी कितनी होनी चाहिए? 21 साल की अगर आपकी आयु है तो आप चुनाव लड़ सकते हैं। 25 साल का यहां कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। नगर पंचायत के जैसा ग्राम पंचायत में भी 21 साल ही है। हमारे देश में ग्राम पंचायत और नगर पंचायत का चुनाव लड़ने की उम्र 21 साल और इनमें वोटिंग करने की उम्र 18 साल होनी चाहिए। अगर आप मतदान करना चाहते हैं तो 18 साल आपकी आयु होनी चाहिए। इसके अलावा बताया गया प्लस यदि वह राज्य के विधानमंडल द्वारा बनाई गई किसी विधि द्वारा उसके अधीन इस प्रकार निर्धारित कर दिया जाता तो भी अयोग्य रहेगा। और यदि प्रश्न उठे, यदि प्रश्न उठता है कि किसी नगर पालिका का कोई सदस्य, खंड एक जो पीछे आपने पढ़ा निर्धारित वाली बात है किसी नियम के तहत, उसमें वर्णित किसी निर्धारता से ग्रस्त हो गया है या नहीं, तो वह प्रश्न ऐसे प्राधिकारी को और ऐसे रीति से जो राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा उपबंधित करे विनिश्चय के लिए निर्देशित किया जाएगा।
मान लीजिएगा कि राज्य का विधानमंडल कोई नियम बनाता है तो उस नियम के तहत कोई व्यक्ति निर्हर है, इसके लिए उस जिले में या उस पूरे राज्य में कोई अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी, वह व्यक्ति चेक करेगा कि उस नियम के तहत कोई व्यक्ति निर्हर है तो है, नहीं है तो उसे चुनाव लड़ने की छूट दी जाए। यानी कि सक्षम अधिकारी, यहां पे राज्यपाल का नाम यूज नहीं है, लेकिन राज्य विधानमंडल जिसको भी बोलेगा तो वही व्यक्ति बताएगा कि आप चुनाव लड़ने के योग्य हैं या आप चुनाव लड़ने के योग्य नहीं है। तो हर राज्य अपने अपने लिए नियम बनाता है। फिलहाल दिवालिया, मेंटल हैंडीकैप, ये सब लोग चुनाव लड़ने के योग्य नहीं होते हैं। और बस इतना ही इस आर्टिकल में। फिर मिलते हैं अगले आर्टिकल के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिएगा आज्ञा। हंसते मुस्कुराते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।